हे गाइस, आज के वीडियो में मैं SHARE करने वाली हूँ अपने winter self care routine. इस वीडियो में मैंने अपना फेवरेट को यूज़ किया है। होम रेमेडीज़ बहुत ज़्यादा पावरफुल है एंड नो हार्श केमिकल। ये बहुत ज़्यादा बजट फ्रेंडली होने वाला है, तो फुल वीडियो को वॉच करना। Winter मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है एंड Winter मेरा फेवरेट मंथ है। थोड़ा सा मुश्किल होता है ब्लैंकेट से निकलना, बट ये तो डेली लाइफ का एक पार्ट है, ये सारी चीज़ तो करना ही पड़ता है। Winter में बहुत ज़्यादा मैं मिस करती हूँ वो ट्यूशन का पिकनिक, स्कूल का पिकनिक। आप लोगों का कौन सा फेवरेट मंथ है कमेंट में ज़रूर बताना। एंड Winter में सबसे बेस्ट पार्ट लगता है कि मार्केट में इतना सारा कलरफुल वेजिटेबल, फ्रूट, ये सारे चीज़ मिलता है। एंड Winter में सबसे अच्छा चीज़ जो मैं अपनी स्किन के लिए करती हूँ, सुबह उठ के अपने स्किन के लिए मैं ग्रीन जूस पीती हूँ। उसके लिए थोड़ा सा बीट बीट थोड़ा सा नहीं, एक बीट रूट, गाजर, पालक, थोड़ा सा कच्चा हल्दी एंड आंवला, एक नींबू एंड अनार। मुझे किसी ने बोला था कमेंट करके कि फुल बॉडी Glowing Skin के लिए ड्रिंक, तो ये रहा ड्रिंक, इसको अच्छे से देखो एंड यूज़ करो, रिजल्ट जस्ट अमेजिंग। तो सारे चीज़ों को मैंने धो लिया, उसके बाद अच्छे से सारे चीज़ को कट कर लेंगे। कट ऐसे करना ताकि ग्राइंड होने में थोड़ा इजी हो जाए है। और स्पिनच को भी ज़्यादा छोटा छोटा नहीं, बट हिसाब से। एंड हाँ, एप्पल मैंने दिखाना भूल गई थी उस टाइम, सो हाफ एप्पल मैं ले रही हूँ। ये एक गिलास के हिसाब से ये सारे क्वांटिटी लिया है। आप लोग अगर ज़्यादा बनाओगे अपने घर के फैमिली किसी मेम्बर के लिए तो उस हिसाब से अपने क्वांटिटी को ज़्यादा कम आप लोग कर सकते हो। अनार भी मैं ना हाफ लूँगी, एक अनार का हाफ अनार और एक एप्पल का हाफ एप्पल। तो ये एक गिलास का हिसाब से ये सारे क्वांटिटी है। अब चलो जूस बनाते हैं। तो मैं तो जूसर नहीं है तो मैं मिक्सर ग्राइंडर में सारी चीज़ों को मैं अच्छे से डाल दूँगी। इसके बाद एक कप पानी भी ऐड करेंगे ताकि स्मूथली अच्छे से ग्राइंड हो जाए। एक बिग साइज़ का छलने का यूज़ कर रही हूँ, इससे मैं बहुत अच्छे से जूस निकल जाता है। एंड थोड़ा सा मैं प्रेस कर दूँगी स्पून से, हाफ टी स्पून मतलब हाफ मैंने नींबू इसमें डाल दिया है। एंड हो गया है रेडी मेरा Glowing Skin का ड्रिंक। जस्ट गेम चेंजर है गाइस, इसको पी के देखना, उसके बाद मेरे को आप बोलोगे कि दी क्या कमाल का ड्रिंक बताया आपने। एंड विटामिन ए, मिनरल्स आपको स्किन को बहुत अच्छे से प्रोटेक्ट करेगा, स्किन में बहुत अच्छे से प्रोटीन प्रोवाइड करेगा, ब्लड प्यूरिफाई करेगा अंदर से, जिसके कारण आपको एक्ने नहीं होगा, स्किन क्लियर दिखेगा, आपको इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करेगा।
एंड सबसे अच्छा चीज़ है कि ये अगर रेगुलरिटी से पियोगे तो आपका वेट लॉस तो होगा ही, उसके साथ साथ आप देखोगे आपके स्किन में ड्रास्टिक एक चेंज दिखेगा, क्योंकि अंदर से आपकी स्किन इतना ज़्यादा ब्राइट लगेगा, इतना ज़्यादा ग्लो करेगा। आपको कभी भी Winter में जो खींचा खींचा आपका लगता है वो फील नहीं होगा, क्योंकि अंदर से आपको बहुत अच्छे से Moisturiser करेगा, क्योंकि इसमें अनार है। एंड आपके आईज़ के हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा ये ड्रिंक। इसमें इसमें कैरेट मैंने ऐड किया है एंड बीट रूट से आपके एंटी एजिंग को भी हेल्प मिलेगा, स्किन को ग्लो करेगा, ब्राइट करेगा एंड आपका डार्क स्पॉट को भी रिड्यूस करेगा। तो इसको ज़रूर आप लोग ट्राई ज़रूर करना। Excellent source of vitamin C, antioxidant, जिसके कारण आपका ओवरऑल सर से लेके पाँव तक आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट देता है। आपका हेयर, आपका स्किन, अपना इम्यूनिटी सिस्टम, आपका अगर पेट में कुछ भी प्रॉब्लम है उसको भी, एंड आपका लीवर के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो एक ड्रिंक पे आपको हर एक चीज़ मिल जाता है, तो इसको ज़रूर ट्राई करना, उसके बाद मुझे आके बताना। नेक्स्ट है वर्कआउट। I know winter में थोड़ा सा आलसीपन तो आ ही जाता है, पर आप अगर जिम नहीं जा पा रहे हो तो घर पे भी आधा से एक घंटा ज़रूर आप वर्कआउट करो, क्योंकि वर्कआउट के बिना आपका ब्यूटी जो रिजीम है, जो रूटीन है, वो अधूरा है। वर्कआउट करने से आपका ओवरऑल हेल्थ तो अच्छा ही होता है, ये मैंने बार बार अपने वीडियो में बोला है। आपका स्किन नेचुरली बहुत ज़्यादा ग्लो करता है और एक्ने जिसका है वो एक्ने फ्री स्किन अगर पाना है तो वर्कआउट ज़रूर करें Winter में भी। Winter में नहाना अपने आप में बहुत बड़ा एक चैलेंज है, जिसके कारण हम लोग बहुत ज़्यादा गर्म पानी का यूज़ करते हैं और हमारे बॉडी का जो नेचुरल oil है वो रिमूव हो जाता है, जिसके कारण बहुत ही ज़्यादा ड्राइनेस फील होता है, फ्लेकी नज़र आता है। आप लोग कोशिश करें कि लिक्विड वाटर का यूज़ करें या फिर एक से दो के बीच भी नहा लोगे तब भी चलेगा, क्योंकि उस टाइम टंकी का पानी थोड़ा गर्म रहता है। एक्चुअली ये मैं ट्रिक यूज़ करती तो सोचा आप लोगों से शेयर कर लूँ। हर दो घंटे में लगता है कि Moisturiser की ज़रूरत है, तो मैं लगाती हूँ अपना बॉडी oil, जिससे बहुत अच्छे से स्किन हाइड्रेट रहता है, Moisturiser रहता है। उसको यूज़ करना और बनाना बहुत ही ईजी है। Coconut oil ले लोगे एक चम्मच और एक चम्मच ले लोगे ऑलिव oil, दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना और मेरे जैसे oil को गिरा मत देना। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। आपके पास अगर कांच का कंटेनर है तो आप ज़्यादा करके बना के भी स्टोर कर सकते हो। मेरे पास नहीं था तो मैं रोज़ बनाती हूँ, रोज़ लगाती हूँ। नहाने के बाद जब गीला रहता है बॉडी, उसके बाद आप अच्छे से इसको मसाज करना। आप इस oil को मसाज करोगे अच्छे से, आपका बॉडी इतना अच्छे से इसको एब्जॉर्ब कर लेता है, आपको स्टिकी भी फील नहीं होता, एकदम चिपचिपा फील नहीं होगा, आपका स्किन बहुत ज़्यादा हाइड्रेट रहता है। इनफैक्ट आपको ट्वेंटी फोर सेवन आपको डिहाइड्रेट, आपका ड्राई, ये सारी चीज़ फील होगा ही नहीं। ये बॉडी oil एक्चुअली मेरा खुद का नुस्खा नहीं है, ये मैंने बचपन से ही मम्मी को ऐसे लगाते हुए देखा है, तो ये कंटिन्यू परंपरा चलते आ रहा है। हर टाइम Winter में मैं ये बॉडी oil यूज़ करती हूँ, मुझे बॉडी लोशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है और ये बहुत ज़्यादा अच्छा है स्किन के लिए और स्किन भी बहुत अच्छे से हाइड्रेट रहता है, ड्राई नहीं फील होता है और इतू ज़रा सा भी आपको हैवी नहीं फील होगा एंड बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, तो ज़रूर ट्राई करें। Winter में जितना ज़्यादा आलस फील करते हैं उतना ही ज़्यादा फंक्शन रहता है, शादी रहता है, गेट टुगेदर रहता है, पार्टी रहता है और आया दिन कहीं ना कहीं जाना भी होता है, जिसके कारण हम लोग को मेकअप भी करना होता है। सो गर्ल्स, आप Winter में एटलीस्ट ये चीज़ स्किप मत करना, वो है फेस सेविंग करना। फेस सेविंग करने के बाद आपके जो स्किन में एक अच्छा सा ग्लो होगा, जो भी आप प्रोडक्ट यूज़ करोगे बहुत अच्छे से पेनिट्रेट होता है। और मैं ये एलोवेरा जेल यूज़ कर रही हूँ, ये सेविंग के लिए ही है। आप लोग नॉर्मल एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हो, बहुत ही सुपर सेंसिटिव स्किन है इसलिए मैं ये वाला यूज़ करती हूँ। फुल फेस में अच्छे से लेयरिंग कर लेंगे। मैं थोड़ा सा थिक लेयर करती हूँ ताकि मेरा सेंसिटिव स्किन है ना तो कोई प्रॉब्लम ना हो, आप लोग अपने हिसाब से भी कर लो। एंड मैं जो ये रेज़र यूज़ कर रही हूँ, ये रेज़र भी फेस के लिए ही डिज़ाइन किया है, तो मुझे इससे कट नहीं होता है और मैं इजीली स्मूथली अच्छे से कर लेती हूँ। और मैं आईब्रो भी घर पे ही करती हूँ, क्योंकि पार्लर वाला दीदी से करवा करवा के मेरा आईब्रो आधा तो उसी ने ही बर्बाद कर दिया। लॉकडाउन के बाद मैं खुद पार्लर वाली दीदी बन गई, तो मैं आराम से खुद से ही कर लेती हूँ। और मुझे ना अभी नीट एंड क्लीन वाला आईब्रो पसंद नहीं आता है, थोड़ा सा मतलब नेचुरल लुक जो लगता है वो। एंड ये सारे चीज़ निकलने के बाद स्किन इतना ज़्यादा क्लीन लगता है कि इतने कितना ज़्यादा गंदगी निकला है। एंड आपका भी फेस में अगर एक्टिव एक्ने है मेरे तरह, एक्चुअली मेरा एक ही है क्योंकि मुझे पीरियड होने वाला है, सो हार्मोनल प्रॉब्लम, तो ये सारी चीज़ तो निकलता रहता है। एंड उसके बाद सारे चीज़ क्लीन होने के बाद मेरा स्किन कितना ज़्यादा क्लीन लग रहा है, कितना ज़्यादा सॉफ्ट लग रहा है। अब जो मैं करती हूँ वो है आइसिंग। I know आप लोग सोचते होंगे कि Winter के टाइम पे आइसिंग, ऊ बहुत ज़्यादा ठंडा है, कैसे करें, पर गाइस मैं करती हूँ Winter के टाइम पे भी आइसिंग, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है। अगर आप सेविंग कर रहे हो, आइसिंग करोगे तो आपको स्किन बहुत जल्दी हील हो जाता है, आपका पोर्स भी क्लोज हो जाता है और आपका स्किन में जो एक सूदिंग, जो कूल जो इफेक्ट आता है वो तो अलग ही लेवल का सेटिस्फेक्शन देता है। और देखो आधा मैंने ख़त्म कर दिया और मेरा दोनों चीक देखो पूरे रेड रेड हो गया है।
<laughs> ऐसा लग रहा है कि मैंने नेचुरल ब्लश लगा लिया, अब ज़रूरत नहीं है ब्लश लगाने का। पूरा मैंने अच्छे से टिश्यू से पूरा जो वाटर था आइसिंग का जो मैंने किया था वो पूरा सोक कर लिया। अब मेरा स्किन कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है, जो रेड रेड हो गया है वो 10-15 मिनट बाद सेटल हो जाएगा। फिर से मेरा शेरू बाबू आ गया है, मैं वीडियो बना रही थी तो चलो गाइस तुम लोग भी शेरू को हाई बोल दो, शेरू की तरफ से बहुत सारा प्यार। Winter में सबसे ज़्यादा हाइड्रेशन की ज़रूरत होती है, क्योंकि Winter के टाइम पे जो एक हवा चलती है जो एकदम स्किन को रूखा बना देती है, बहुत ज़्यादा ड्राई नज़र आता है एंड इसके कारण स्किन थोड़ा सा डल और डार्क नज़र आता है। तो मैं यूज़ करती हूँ अपने स्किन को हाइड्रेट करने के लिए फेस सीट मास्क, और मैं जो यूज़ करती हूँ मिनिसो का वो है deep hydrating facial sheet mask. ये पिगमेंटेशन को भी रिड्यूस करता है एंड सबसे अच्छा बेस्ट पार्ट लगता है मिनिसो का फेशियल सीट मास्क का वो है ये बहुत ज़्यादा बजट फ्रेंडली है, ओनली सिक्सटी रुपीज़। एंड गाइज मैं हमेशा से मिनिसो का यूज़ करती हूँ, ट्रस्ट मी बहुत अच्छा इफेक्टिव है। तो मैंने इसको फ्रिज से दस मिनट पहले ही निकाल लिया था। अब मैं पूरा फेस में इसको लगाऊंगी। फेस सीट मास्क लगाने से आपके स्किन बहुत ज़्यादा ग्लोइंग और हाइड्रेटिंग लगता है। सो इसको आप इजीली लगा सकते हो, कोई झमेला भी नहीं है। सो मैं आप लगाने के बाद आप लोगों के साथ थोड़ा मस्ती भी करूँगी, जैसे कि मैं डराने की कोशिश कर रही हूँ। <laughs> और सीट मास्क में एक प्रॉब्लम होता है कि प्रॉपर तरीके से फेस में सेट नहीं हो पाता है, पर मैंने उसका भी तोड़ निकाल लिया तो अब आप लोगों को मैं दिखाऊंगी। वो है मैं अपने नाइफ से थोड़ा सा कट कर लेती हूँ अपने नाक के साइड पे, अपने आईज़ के साइड पे। पर गाइस इसको ना थोड़ा सा संभाल के करना, थोड़ा सा देख के करना, आराम से करना। सो मैं यहाँ पे थोड़ा सा स्पीड में दिखा रही हूँ, आप लोग आराम आराम से करना ताकि आप लोग को चोट ना पहुँचे। अब पूरी तरीके से स्किन में fit आ जाएगा और एक्स्ट्रा जो सीरम है वो अपने अच्छे से पूरा हैंड पे भी लगा सकते हो, गले पे भी लगा सकते हो और फेस में भी अच्छे से इसको लगा देना। एंड मैं वेट करूँगी पंद्रह से बीस मिनट, में बीस से पच्चीस मिनट भी कभी-कभी कर लेती हूँ और इससे आपके स्किन बहुत अच्छे से नरिश हो जाएगा, डीप हाइड्रेशन मिल जाएगा। सो बीस मिनट मेरा हो गया है, अब मैं इसको उतार दूंगी, पर मैं ऐसे ही इसको उतारूंगी नहीं। इसको उतारने के बाद भी इसका काम ख़त्म नहीं हुआ है। मैं अब दिखाती हूँ कि मैं इसका क्या यूज़ करती हूँ। इसमें थोड़ा बहुत भी जो सीरम रह जाता है मैं अपने हाथों पे इसको अप्लाई कर देती हूँ, क्योंकि पूरा पैसा वसूल मैं सीट मास्क को यूज़ करती हूँ गाइस, तो आप लोग भी कर सकते हो। सो सीट मास्क का जो रिमूव कर दिया, उसके बाद जो हल्का सीरम भी है उसको अच्छे से मसाज करना है, उसके बाद इसको छोड़ देना है ताकि आपकी स्किन में अच्छे से पेनिट्रेट हो। इसके बाद अगर आप मेकअप भी करोगे या फिर कुछ भी अप्लाई करोगे तो बहुत अच्छा दिखेगा आपका स्किन ग्लोइंग सा।
Winter में सबसे ज़्यादा मेरा फेवरेट face pack है वो आज आप लोगों के साथ मैं share करने वाली हूँ, ग्रीन मूंग दाल, जिसको आपको मिक्सर ग्राइंडर में अच्छे से पाउडर बनाना है। उसके बाद दही ऐड करेंगे आपका क्वांटिटी के हिसाब से। अगर एक चम्मच आप पाउडर यूज़ कर रहे हो तो एक चम्मच दही। उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है एंड ये क्लिप मैं लगा लूँगी ताकि हेयर मेरा फेस में ना आए और मैं अच्छे से face pack लगा सकूँ। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब फुल फेस में अच्छे से इसको लगाना है। face pack आप हफ्ते में एक दिन भी लगा सकते हो अगर आपको ज़्यादा नीड है तो, या फिर महीने में दो बार। मैं यूज़ करती हूँ महीने में दो बार। इसमें विटामिन ए है जिसके कारण आपको बहुत अच्छा सा एक ब्राइट स्किन मिलता है, पिगमेंटेशन को भी रिड्यूस करता है, एक्ने स्पॉट को, एक्ने को एंड सनटन को भी रिमूव करता है। और आपके स्किन में जितना सारा डेड सेल है वो नेचुरली रिमूव होता है, because यहाँ पे मैंने यूज़ किया है दही जिसमें लैक्टिक एसिड है। तो आपको लैक्टिक एसिड सीरम यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। ये face pack अगर आप यूज़ करोगे तो अच्छा अच्छा सीरम यूज़ करना भूल जाओगे। और ये face pack अगर आपने एक बार यूज़ कर लिया उसके बाद आप इसको कभी भी स्किप नहीं करोगे। तो इसको 20 मिनट में लगा के रखूँगी, उसके बाद रिमूव कर लूँगी, पर 20 मिनट से ज़्यादा नहीं रखना है, 20 मिनट इनफ है। तो इसको पहले अभी ड्राई होने देते हैं। सो 80% मैंने ड्राई कर लिया है, 100% नहीं। तो 80% ड्राई होने के बाद इसको हल्का हाथ से थोड़ा पानी लेके इसको हल्के हाथ से मसाज करना है। स्क्रबर का जैसा जोर जोर से घिसना नहीं है। गाइस देख रहे हो मेरा स्किन कितना ज़्यादा ब्राइट लग रहा है, एकदम इंस्टेंट आपको एक ब्राइटनेस देता है। स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट फील हो रहा है क्योंकि बहुत सारा डेड सेल जो मेरे स्किन में था वो पूरा रिमूव हो गया है और स्किन एकदम स्मूथ, सॉफ्ट एंड बहुत ज़्यादा ग्लोइंग भी नज़र आ रहा है। एक बार इसको ज़रूर ट्राई करना और Winter Routine में अगर इसको ऐड कर लिया तब तो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लो करेगी। Winter के टाइम पे एक्स्ट्रा ग्लो चाहिए, एक्स्ट्रा हाइड्रेशन चाहिए और ऐसा एक Moisturiser चाहिए जो मेरे स्किन को बहुत ही ज़्यादा हेल्दी एंड हाइड्रेट रखे। तो मैं घर पे ही अपने लिए Moisturiser जो बनाती हूँ उसके लिए मैं 2 टीस्पून एलोवेरा जेल यूज़ कर रही हूँ। मैं हिमालय का यूज़ कर रही हूँ, आप लोगों के पास जो भी है वो यूज़ कर सकते हो। फिर एक विटामिन ई 400 का मैं यूज़ कर रही हूँ और मैं जो यूज़ कर रही हूँ वो है केसर। एक केसर हीरो प्रोडक्ट है और ये मैं लेके आई थी कश्मीर से, पूरा 100% प्योर है और इसका कलर भी बहुत अच्छा आता है। एंड सारे चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स करूँगी जब तक केसर का कलर छोड़ ना दे। तो इसको अच्छे से फेंटना है, उसके बाद बहुत प्यारा सा एक कलर आ जाएगा क्योंकि केसर ने अपना रंग दिखाई दिया है।
हेल्प करता है आपके स्किन को सूद करने के लिए, जो सनबर्न हो जाते हैं उसको बहुत सूदिंग इफेक्ट मिलता है, आपको स्किन में इनफ Moisturiser देता है, आपका स्किन को हेल्थ को बहुत बूस्ट करता है, आपको रिंकल्स के लिए भी फाइट करता है एंड सबसे अच्छा आपको ब्लेमिश की भी रिड्यूस करता है। एंड विटामिन ई कैप्सूल भी बहुत अच्छा होता है हमारे स्किन के लिए, क्योंकि vitamin E highly rich antioxidant होता है जो कि हमारे स्किन अगर डैमेज होता है उसको रिपेयर करने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। एंड आपको पता है गाइस, ये जो अनइवन स्किन टोन जी रहता है इसमें भी बहुत हद तक हेल्प करता है, आपके स्किन को बहुत अच्छे से Moisturiser हाइड्रेट भी करता है। ये तीनों चीज़ जो मैंने मिक्स किया है आपके स्किन के लिए अलग से अंडर आई क्रीम का भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा, स्किन को बहुत अच्छे से नरिश करेगा, ग्लो देगा एंड Winter बहुत ही हैप्पी हैप्पी आपका जाएगा। आपको बहुत अच्छे से एक ग्लो तो मिलेगा ही रेगुलर यूज़ करने से। तो ज़रूर आप इसको अपनी स्किन रूटीन में ऐड करें एंड बहुत ज़्यादा बेनिफिट भी मिलेगा, तो उसको भी इंजॉय करें। सो आई होप आप लोगों को ये अच्छा लगा होगा। सो ये स्किन के लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट है। एंड आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा गाइस वो ज़रूर आप लोग बताना। एंड वीडियो को अगर थोड़ा बहुत भी आप लोगों का हेल्पफुल रहा होगा तो सब्सक्राइब लाइक कर देना। फिर मैं आप लोगों से मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, बाय।